गुलबरगा शहर के टीपु सुल्तान चौक आजादपूर रोड पर लाइफ केर ब्लड बंक के खरीब लाहाम फैमिली रेस्टोरेंट ओपन होने जा रहा है इस रेस्टोरेंट में आपके लिए मटन मंदी, चिकन मंदी, विफ मंदी और श्पेशल बोर्मा के आलावा कई मुख्तलिफ डिशेस अवेलेबल रहेंगी लाहम फैमिली रेस्टोरेंट के प्रूपरेटर्स ने गुलबर्गा हैटलाइन्स के जरिये कहा कुछी दिनों में इस रेस्टोरेंट का इन्वेगरेशन होने जा रहा है मंदी और बोर्मा जैसे अरबियन और टुर्की डिशेस का मज़ा औरिजिनल स्वाद के साथ आप यहां ले सकते हैं प्रूपरेटर्स ने कहा गुलबर्गा श्पेशल में पहली बार विफ मंदी और बोर्मा लाहम रेस्टोरेंट में लाँच किया जा रहा है और आज कल तकरिबन होटेल्स में मंदी आसानी से अवैलेबल मिल रही है पर जो असर मंदी का सुआद होता है वो ज्यादा तर होटेल्स में देखने को नहीं मिलता है लाहम फैमली रेस्टोरेंट के परोपराइटर्स मंदी के लिए कुछ खास मसाले अपने घर पर तयार कर रहे हैं जिससे औरिजनल मंदी का सुआद दिया जा सके काफी खूबसूरा डेकरेशन के साथ इस रेस्टोरेंट को तयार किया गया है और जैन सेक्षन के अलावा फैमली के लिए सेपरेर सेक्षन भी बनाया गया है जहां आप अपने फैमली के साथ तमाम जैख़दा डिशर्स का लुथ फुटा सकते हैं कुछी दिनों बाद इस रेस्टोरेंट के इन्फॉर्मेशन की इन्फॉर्मेशन दी जाएगी मंदी और खास कार बोर्मा के सौकीन इस रेस्टोरेंट को विजिट कर सकते हैं कर दो per rider प trad सकते हैं इस रेस्टोरेंट करेंसे के सब्साइबने हैं चाल जा अ झाल रच अजिए कर दो ख whiply और अ मेजर आफ आप, итगान हैं क्योंकितर क्योंकितर अस्सलाम उलेकुम रहमेतुलाहिए वरक्यातू टिबू सुल्तान चौक पे लाइफ केर ब्लड बेंग के पास आजादपूर रोड पे हमारा एक रेस्टोरेंट शुडू किया जा रहा है जिसका नाम है लहम लहम एक फैमिली रेस्टोरेंट है जिसमें आप अपनी फैमिली को भी लेके आ सकते हैं जिसमें जेंट सेक्शन अलग है और लेडी सेक्शन अलग है जिसके अंदर आप अपनी फैमिली को लाने के बाद मज़ेदा डिशूस के आप लुथ उठा सकते हैं जिसके अंदर हमारे पास आएंगे इस इंशालला इस चीज का लुट्फ उठा पाएंगे खास कर अगर हम बोर्मा की बात करेंगे हमारे पास गुलबरगे में यह इसपेशल एक वाहिद एक ऐसा डिश है जो किसी रेश्टोरेंट में नहीं है इंशालला हम इसको सबसे पहले इसका आगास कर रहे यह एक तुर्की डिश है इंशालला आप एक बार खाएंगे तो उसका लुट्फ उठा पाएंगे दुलबरगा में बहुत सारे रेश्टोरेंट है जिसमें आप मंदी खाया होंगे इंशालला हम आपको असल मंदी क्या चीज है वह हमारे पास आने के बद आपको असल हम क्या है उसका वह चीज बताएंगे इसका रिजन यह है क्योंकि हमारे पास हमारे घर में इसके चंद मसाले जो है हमारे घर में खुद तयार किये जाते हैं इंशालला वो आप खाने के बाद खुद आपको उसका पता चलेगा बहरहाल बस हम कुछ दिनों में इंशालला इ मेडिया के जरीए से बताया जाएगा